सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हुआवे की तरफ से लेटेस्ट स्मार्टफॉन इंडिया में लॉंच हो गया है हुआवे ने अपना लेटस्ट स्मार्टफॉन हुआवे Y9S को इंडिया में लॉंच कर दिया है इस स्मार्टफॉन में पॉप अप सेलफी कैमरा, HD डिस्पले और दमदा प्रोसेसर का सपोर्ट दिया गया है आपको बता दें कि कमपणी ने इस से पहले हुआवे Y8S स्मार्टफॉन को गलोवल मार्केट में लॉंच किया था हुआवे Y9S स्मार्टफॉन के प्राइस की बात करें और इस स्मार्टफॉन की सेल 19 मई से स्टार्ट होगी वावे Y9S स्मार्टफॉन के स्पेसिकेशन की बात करें तो इस फॉन में 6.59 इंच की फॉल HD पिलस डिस्पले दिस्पले दी गई है जिसका रिजॉलिशन 1080p x 2340p दिया गया है साथ ही स्पॉन में Octa-Core Kirin 710F प्रोसेसर दिया गया है वहीं स्मार्टफॉन लेटेस्ट अपरेटिंग सिस्टम Android 10 पर रन करता है कैमरे की बात करें तो इस फॉन में ट्रिपल रियर कैमरा सेट अप मिला है जिसमें 48MP का प्राइमरी कैमरा, 8MP का अल्टरा वाइड एंगिल और 2MP का डेप सेंसर मौझूद है इसके अलावा इस फॉन में 16MP का पॉप अप सेल्फी कैमरा दिया गया है Huawei Y9S स्मार्टफॉन की बैटरी की बात करें तो कंपनी ने इस फॉन में 4000mAh की बैटरी दिये है जो की 10W फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है कनेक्टिबिटी फीचर्स में इस फॉन में 4G LTE का सपोर्ट, Bluetooth, GPS, GLONASS और USB Type-C जैसे कनेक्टिबिटी फीचर्स दिये गए है तो यह स्मार्टफॉन अब इंडिया में लॉंच हुआ है काफी टाइम बाद फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आप कोई वीडियो समझ में आ गया होगा अगर इस स्मार्टफॉन को आप खरेदना चाहते हैं तो इसका लिंक हम नीचे डेस्क्रिप्शन में दे देंगे वहाँ से जाके आप आसानी से खरी सकते हैं फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा अगर फिचर में आप इसी टाइप की ओट वीडियो दिखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ और अगर आप कोई सुझाब साइशन देना चाहते हैं कुछ पूछना चाहते हैं तो इस बीडियो को देखने के लिए आपक बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो थैंक्स